नमस्कार दोस्तों, मैं हूं Rajendra Singh. Welcome to my repairs lab channel. आज हम एक custom ROM install करने वाले हैं सैमसंग के मोबाइल में। 5000 के मोबाइल में 50,000 के मोबाइल वाला custom ROM install करने वाले हैं। मतलब वो फीलिंग्स, वो UI जो 50,000 के फ़ोन में होती है, वो आपको 5000 के फ़ोन में आज आपको देखने को मिलने वाली है। अगर आपका भी फ़ोन सैमसंग J2 है या आपके कस्टमर का, किसी फ्रेंड का भी फ़ोन सैमसंग J200G J2 phone है, तो आप उसके अंदर एंड्रॉयड 11 custom ROM install आसानी से कर सकते हैं। जी हाँ, बिल्कुल, मैं आज आपको स्टेप बाय स्टेप बताने वाला हूँ कि custom ROM जो है वो सैमसंग J2 में कैसे इंस्टॉल की जाती है और इसके इंस्टॉल करने के लिए आपको क्या क्या इंस्ट्रूमेंट की ज़रूरत पड़ेगी। एक कंप्यूटर चाहिए उसके लिए आपको, और एक मेमोरी कार्ड चाहिए, प्लस डेटा केबल और इंटरनेट की भी ज़रूरत आपको पड़ने वाली है। इसमें एंड्रॉयड OS जो है वो एंड्रॉयड 11 है। इसमें आपका IMEI number भी सेफ रहने वाला है और कोई बग्स फ़िलहाल इसके अंदर नहीं है। सबसे बड़ी बात तो ये है कि इस ROM को एडिट करने वाला डेवलपर जो है वो खुद एक इंडियन है। तो सबसे पहले हम चलते हैं custom ROM install की ओर। ये देखिए, सैमसंग J200G phone है मेरे पास। बैटरी सबसे पहले इसके अंदर इंस्टॉल करेंगे हम। इंस्टॉल करने के बाद फ़ोन को आपको डाउनलोड मोड में डालना है। अब डाउनलोड मोड में डालने के लिए क्या करना है आपको, कि आपको वॉल्यूम माइनस बटन और होम की दोनों को एक साथ प्रेस करना है, तो फ़ोन जो है ऑटोमेटिक डाउनलोड मोड में चला जाएगा। सबसे पहले हम फ़ोन को स्टार्ट करते हैं। फ़ोन स्टार्ट हो चुका है हमारा। ये है सैमसंग का J2। जैसा कि मैंने आपको बताया है, डाउनलोड मोड में डालना है। डाउनलोड मोड में डालने के लिए वॉल्यूम माइनस और होम की को एक साथ प्रेस करना है, प्लस पावर की। जैसे ही डाउनलोड मोड में चला जाएगा, अब आपको चाहिए सैमसंग का ओडिन टूल। सबसे पहले सैमसंग के ओडिन टूल को रन करना है और फ़ोन को जो है वो डेटा केबल से कनेक्ट करना है डाउनलोड मोड में। तो आपको USB device manager के अंदर वहाँ सैमसंग का पोर्ट कनेक्ट हुआ दिखेगा और कॉम पोर्ट के अंदर पोर्ट का नंबर आ जाएगा।
एक चीज़ का आपको ध्यान रखना है, ऑटो रिबूट वाला जो ऑप्शन है उसको आपको अनटिक करके रखना है। अगर वो टिक रहेगा तो फ़ोन ऑटोमेटिक स्टार्ट हो जाएगा और वो कस्टम रिकवरी जो है वो TWRP की नहीं ले पाएगा। अगर एक बार स्टार्ट हो गया ऑफिशियली तो वो रिकवरी ऑटोमेटिक डिलीट हो जाती है सैमसंग में। तो देखिए ये एक एरर है, ये मैंने एरर मुझे पता है कैसे हटाना है, पर मैंने जानबूझ के वीडियो बनाया ताकि आप लोग को समझ में आ जाए। ये एरर इसलिए आता है कि या तो हमारा फ़ोन का OEM unlock नहीं है या फिर FRP बोले तो गूगल अकाउंट इसके अंदर है। तो आपको क्या करना है, अबाउट में जाना है, सीधा बिल्ड नंबर पे 4 से 5 बार क्लिक करना है, डेवलपर मोड में जाना है, यहाँ आपको जो है OEM unlock on करना पड़ेगा और USB dubbing को भी जो है वो ऑन कर दीजिए। OEM unlock on करोगे तो FRP का जो मोड है, FRP जो है वो आपका ऑफ हो जाएगा। मैं आपको दिखा देता हूँ कैसे FRP on और ऑफ लिखा हुआ आता है, कैसे पता चलेगा। ये देखिए, अब मैंने OEM unlock किया तो FRP lock जो है वो इसके अंदर ऑफ दिख रहा है। तो अभी हम किसी भी तरह की रिकवरी या बूट इमेज इसके अंदर फ्लैश करेंगे तो किसी तरह का कोई एरर नहीं आएगा। फ्लैशिंग स्टार्ट हो चुका है। फिर से सेम वही प्रोसेस, आपको TWRP select करनी है। इसका लिंक मैं नीचे डिस्क्रिप्शन में, वीडियो के अंदर डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। TWRP install होने के बाद फ़ोन की बैटरी निकालनी है। बैटरी निकालने के बाद वापस इंस्टॉल करके वॉल्यूम प्लस पावर की और होम की तीनों बटन को एक साथ प्रेस करना है। वॉल्यूम प्लस, होम की और पावर की। रेड कलर में स्क्रीन पे एनफोर्स का एरर आएगा तो उसको आप इग्नोर कर दीजिए। ये देखिए कस्टम रिकवरी में जो है फ़ोन स्टार्ट हो चुका है। स्वाइप करना है, wipe data, swipe to factory reset, फिर बैक बटन करना है। यहाँ आपको यस टाइप करना है, YES yes, okay. फिर से आपको बैक जाके एडवांस फॉर्मेट में जाना है। एडवांस फॉर्मेट में जब हम जाएंगे तो इस तरह के कुछ ऑप्शंस आपको देखने को मिलेंगे। तो आपको क्या करना है, सब पे टिक कर देना है। डाटा, सिस्टम, अगर आप मेमोरी कार्ड अंदर में डालना नहीं है, पहले आपको सिस्टम तक का आपको पूरा फॉर्मेट कर देना है। फिर क्या करेंगे, हम बैक करेंगे और फ़ोन के अंदर मेमोरी कार्ड भी आप डाल दो पहले इसके अंदर। मेमोरी कार्ड डालने के बाद, क्योंकि मेमोरी कार्ड की चाहिए, क्योंकि मेमोरी कार्ड के अंदर जो है हम rom जो है उसकी जिप फाइल मेमोरी कार्ड के अंदर कॉपी करके पेस्ट करेंगे। मेमोरी कार्ड के अंदर डाल के फ़ोन को कनेक्ट करके आपको MTP mode जो है उसको इनेबल करना है। ये देखो सेम वीडियो के अंदर जो दिख रहा है सेम वैसे ही आपको MTP mode वो इनेबल करना है। जब आप MTP mode enable करोगे तो आपके PC के अंदर my computer जो फोल्डर होता है या my PC जो आता है उसके अंदर यहाँ आपको सैमसंग का J2 का फ़ोन कनेक्ट किया हुआ मिल जाएगा या दिख जाएगा। जब कनेक्ट किया हुआ दिखेगा तो आपको SD card का फोल्डर खोलना है और दूसरा फोल्डर आपको ओपन करना है जहां आपने custom rom जो डाउनलोड की हुई है। custom rom का लिंक भी मैं वीडियो के अंदर डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। यहाँ से आपको क्या करना है, custom rom को यहाँ पे ड्रॉप कर देना है। SD card में, मेमोरी कार्ड में ड्रॉप करना है, फ़ोन की मेमोरी में नहीं करना है, क्योंकि फ़ोन मेमोरी हो सकता है हम फिर से वाइप करें, इसलिए आपको मेमोरी कार्ड में ही ड्रॉप करना है। एक तो custom rom करना है और एक boot logo image. Boot logo image इसलिए ज़रूरी है क्योंकि जब फ़ोन स्टार्ट होएगा तो सैमसंग का जो है ऑफिशियली बूट का जो लोगो होता है वो उसके अंदर ये इस बंदे ने जो है उसको एडिट कर रखा है, तो वो बूट लोगो जो होता है, बूट एनिमेशन जिसको बोलते हैं, वो एनिमेशन जो है उसके अंदर आपको शो करेगा। तो दोनों जिप फाइल्स को आपको SD card के अंदर पेस्ट करना है। पेस्ट करने के बाद इसको पूरा क्लोज कर देना है। क्लोज करके USB को भी कंप्यूटर से डिस्कनेक्ट कर देना है। USB को कंप्यूटर से डिस्कनेक्ट किया, फिर आपको क्या करना है, डिस्कनेक्ट करने के बाद आपको इंस्टॉल के अंदर जाना है। इंस्टॉल के अंदर यहाँ आपको स्टोरेज सेलेक्ट करना है। स्टोरेज क्या सेलेक्ट करेंगे, माइक्रो SD card, और यहाँ आपको ओके कर देना है। उसके बाद हमें दो जिप यहाँ दिखाई देगी, तो एक जिप सेलेक्ट करनी है custom rom की और नेक्स्ट जनरेशन, और दूसरी एक और जिप जो है वो ऐड करनी है। दोनों जिप ऐड करने के बाद आप यहाँ स्वाइप करेंगे तो इंस्टॉलिंग का प्रोसेस जो है वो इंस्टॉल स्टार्ट हो जाएगा। अब इंस्टॉलिंग का प्रोसेस तो स्टार्ट हो गया। अब मैं आपको बताऊंगा कि इस प्रोसेस को आगे कैसे बढ़ाना है। यहाँ आपको एग्री करना है, यहाँ आपको नेक्स्ट करना है। ये जो है आपका एक ऑप्शन आ रहा है जिसमें आपको क्या क्या यूटिलिटी चाहिए, ठीक है। उसके बाद आपको नेक्स्ट कर देना है। यहाँ आपको कंट्री सेलेक्ट करना है, इंडिया, USA जो भी आपका है। नेक्स्ट। अब देखो यहाँ पे एक बैकअप EFS बोले तो IMEI number, NV data security का बैकअप है। ये अगर आपने पहले से नहीं ले रखा है तो आप ले लीजिए। मेरी तो एक रिपेयरिंग की शॉप है, मुझे इसका नॉलेज है, इसलिए मैंने इसका बैकअप ऑलरेडी पहले सेव कर रखा है। आप अपना अपना फॉर्मेट तो कर दिया, इसलिए सेव फॉर्मेट वगैरह किसी की ज़रूरत नहीं है। अगर आपको लाइट वर्जन इंस्टॉल करना है लाइट वर्जन बोले तो बहुत सारी एप्लीकेशन इसके अंदर नहीं आएगी और फ़ोन और ज़्यादा स्मूथ चलेगा। तो आपको लाइट मोड पे टिक करना है, उसके बाद सीधा इंस्टॉल पे क्लिक कर देना है। मैंने किसी पे क्लिक नहीं किया वीडियो के अंदर क्योंकि मैं फर्स्ट टाइम इसको इंस्टॉल कर रहा हूँ और जब कस्टमर बोलेगा स्लो चल रहा है या मुझे लगेगा कि भाई फ़ोन लैग हो रहा है, स्लो चल रहा है, बूट में टाइम ले रहा है या एप्लीकेशन बहुत ज़्यादा हो रही है, फ़ोन के अंदर स्टोरेज जो कम है, क्योंकि अगर आप लाइट मोड इंस्टॉल नहीं करोगे या सेलेक्टेड ऐप्स को इंस्टॉल नहीं करोगे तो सैमसंग की ऑफिशियल ऐप्स और गूगल के ऐप्स वो सारी इसके अंदर इंस्टॉल हो जाएगी। फिर हमारा प्रोसेस जो है वो कंप्लीट हो चुका है। अब हम नेक्स्ट करेंगे। फ़ोन जो है ऑटोमेटिक रिबूट हो जाएगा। रिबूट होने के बाद सैमसंग का लोगो आ गया। अब ये स्टार्ट होने में कम से कम 5 से 10 मिनट ले सकता है। नेक्स्ट जनरेशन OS पे कम से कम 5 से 10 मिनट कम से कम ये लोगो यहीं पे घूमेगा custom rom इंस्टॉल होने के लिए। मैंने वीडियो को थोड़ा फास्ट कर दिया है। इंस्टॉलिंग एप्लीकेशन पे आ चुका है, मेन स्क्रीन आ गया। अब यहाँ हम स्टार्ट पे क्लिक करेंगे, नेक्स्ट, नेक्स्ट। अगर आपने फुल OS install किया है तो हो सकता है फ़ोन हल्का सा स्लो चले, हल्का सी स्लो वाली फीलिंग आएगी, लेकिन जब OS install हो जाएगा उसके बाद जो आपको ग्राफिक्स, जो आपको UI, जो इंटरफेस देखने को मिलेगा उसमें भाई आप सैमसंग S20 FE वाला फील करोगे। ऐसा लगेगा आप सैमसंग का S20, S21 ultra वाला फ़ोन उसकी एप्लीकेशंस यूज़ कर रहे हो, ऐसी फील आपको आने वाली है। कुछ एप्लीकेशन ये देखिए, इसमें प्ले स्टोर वगैरह और भी सैमसंग की डॉल्बी और भी कुछ और एप्लीकेशंस है जो इसके अंदर ऑलरेडी इंस्टॉल हो चुकी है। मैं एक डेली हंट जो एप्लीकेशन है ये क्या करता है, बैकग्राउंड में एप्लीकेशन इंस्टॉल कर देता है, तो इसको मैं उड़ा देता हूँ, तो ये कस्टमर के लिए ज़्यादा अच्छा रहेगा। मैं इसको पहले से ही अनइंस्टॉल कर देता हूँ। अनइंस्टॉल कर दिया। अब हम जाएंगे सेटिंग्स के अंदर। सेटिंग्स के अंदर मैं आपको दिखा देता हूँ प्रूफ कि भाई ऑलरेडी ये एंड्रॉयड 11 ही है, ये कोई थीम नहीं है या कोई आप कुछ और बोल दे इसको लॉन्चर, वो लॉन्चर नहीं है, ये खुद एक custom rom है। ये देखिए एंड्रॉयड 11। अगर आप मेरे चैनल पे फर्स्ट टाइम आए हो और आपको वीडियो अच्छा लगा है तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें, या आपका फ़ोन भी सैमसंग J2 है और आपने भी custom rom सेम वीडियो का प्रोसेस देख के इंस्टॉल कर दिया है तो आप वीडियो को लाइक ज़रूर करें। अगर किसी तरह का कोई एरर आ रहा है तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट ज़रूर करें, मैं उसका रिप्लाई आपको दे दूँगा। धन्यवाद।